सुनील शुक्ला जी। सुनील जी, आपसे समझना चाहता हूं, उत्तर प्रदेश में rahul gandhi की ये जो यात्रा थी, कितनी इसको कहें फ्रूटफुल रही ये यात्रा, एक बात। दूसरी बात, क्या यहां से कोई ऐसा संदेश देने में rahul gandhi कामयाब हुए जहां से ये देखा जाए कि INDIA गठबंधन की मजबूती दिखाई देती है? और क्या यहां, क्योंकि आगरा में akhilesh yadav भी इस यात्रा में जुड़े थे, तो क्या यहां akhilesh yadav का भी उत्साह जो है उसमें बढ़ोतरी दिखाई दे रही है? क्या कुछ देखते हैं?
धन्यवाद राजीव जी। rahul gandhi की न्याय यात्रा जब बिहार से उत्तर प्रदेश में प्रवेश की और जब यह अपनी यात्रा पूरी करके आगरा से बाहर निकल गई, इस दौरान इस यात्रा की जो गहनता थी, प्रभाव था, असर था, वह बढ़ता गया। चंदौली जिले में, बनारस में, इलाहाबाद में, इन जिलों में INDIA गठबंधन कहीं दिख नहीं रहा था, लेकिन आज जैसे जैसे यात्रा रायबरेली और amethi के आगे बढ़ती गई, वहां INDIA दल समूह दिखाई पड़ने लगा। यह इस यात्रा का एक बड़ा, बड़ी, एक बड़ी उपलब्धि थी। इसी यात्रा के दौरान जो दोनों प्रमुख दल हैं, कांग्रेस और समाजवादी पार्टी, इन दोनों के बीच सीट शेयरिंग का भी अनाउंसमेंट हुआ। यह एक यात्रा का और भी राजनीतिक परिणाम था। ये rahul gandhi ने अपनी यात्रा के दौरान जिस तरीके से युवाओं के साथ संवाद कायम किया, चाहे वो बनारस रहा हो, चाहे वो इलाहाबाद प्रयागराज रहा हो, यह इस यात्रा की उल्लेखनीय उपलब्धि रही। एक जो युवाओं से जुड़े हुए सवाल थे, rahul gandhi ने उन्हीं विषयों पर अपने आप को केंद्रित किया, चाहे वह पेपर लीक का मामला हो, चाहे रोजगार का मामला रहा हो, चाहे विभिन्न नियुक्तियों में आरक्षण की के बारे में जो आरोप लगे लगते रहे हों, चाहे नए विज्ञापन न आने का सवाल हो, जितने मुद्दे थे उन सभी मुद्दों को rahul gandhi ने उठाया और अपनी तरफ से नहीं उठाया, बल्कि उन्हीं युवाओं से बात करके उनके मुंह से बातें कही। उसके, इसके बाद उन्होंने लोगों को यह आश्वासन देते हुए दिखाई पड़े कि INDIA दल समूह इन सभी विषयों के ऊपर अपने आप को केंद्रित करेगा और एक योजनाबद्ध तरीके से, निष्पक्ष और पारदर्शी तरीके से नौकरी लोगों को रोजगार देने का प्रयास करेगा। किसानों की बात उन्होंने उठाई, क्योंकि किसानों के भी पूर्वी उत्तर प्रदेश में किसानों की बड़ी समस्या है, उनसे भी उन्होंने अपने आप को जोड़ने का प्रयास किया। और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जाते जाते अब उन्होंने अपने आप को किसानों के मुद्दे पर केंद्रित किया और जो एमएसपी का जो का मुद्दा था उसको उन्होंने साफ-साफ उस इलाके में कहा कि INDIA दल समूह सत्ता में आने पर उसको कानूनी दर्जा देगा। तो युवाओं का मामला हो या किसानों का मामला हो, उन्होंने महिलाओं की सुरक्षा के भी सवाल उठाए और जो विभिन्न दुर्भाग्यपूर्ण घटनाएं हुई उत्तर प्रदेश में महिलाओं के साथ, उनकी भी चर्चा की और उनके प्रति सरकार का जो, जो रवैया रहा है उसकी तीखी आलोचना भी की।
जिस बड़े पैमाने पर लोगों ने उनके यात्रा में शामिल होने का की कोशिश की, बड़े पैमाने पर लोग उनकी सभाओं में उपस्थित हुए, इसका आधार पे आपका कहा जा सकता है कि rahul gandhi लोगों को अपना संदेश देने में सफल रहे और उन्होंने एक अच्छा खासा संवाद लोगों से कायम किया और अपना जो राजनीतिक संदेश था वो देने में वो सफल रहे। इस यात्रा के दौरान समाजवादी पार्टी और कांग्रेस दोनों दलों के कार्यकर्ताओं के बीच में भी एक, एक तरह की सिनर्जी दिखाई पड़ी, जो अब तक शिथिल पड़ी हुई थी या कहीं दिख नहीं रही थी। लेकिन दोनों सीट शेयरिंग की घोषणा के बाद से ही दोनों दलों के कार्यकर्ता और नेता आपस में सामने आने लगे और उनकी सक्रियता बढ़ी। यह, यह, यह बेचैनी का कारण यह भी था भारतीय जनता पार्टी के, जिस तरीके से दोनों दलों के नेता और कार्यकर्ता सामने आए और एक स्वर में बोलना शुरू किए, वह एक बदलती हुई राजनीतिक तस्वीर दिखाई पड़ी सबको। जैसे मेरा अपना यह मानना है कि उत्तर प्रदेश में जो कोशिश थी rahul gandhi की एक राजनीतिक वातावरण बनाने का भारतीय जनता पार्टी सरकार के खिलाफ, उसमें वो काफी हद तक सफल रहे। यहाँ तक कि राष्ट्रीय लोकदल के INDIA दल समूह से बाहर होने के बाद जो यह कहा जाने लगा था कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में यह गठबंधन काफी कमजोर हो जाएगा, यह दिखाई नहीं पड़ा, क्योंकि rahul gandhi ने अपने आप को किसानों के साथ जोड़ने की कोशिश की और सरकार का जो रवैया है किसानों का, उसका उन्होंने जोरदार तरीके से उल्लेख किया। आरएलडी के बाहर जाने के बाद से इस यात्रा में एक परिवर्तन की बात कही जा रही थी कि यह यात्रा या पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बजाय बुंदेलखंड होकर के निकलेगी, लेकिन rahul gandhi ने इस कार्यक्रम को बदला। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जाकर के उन्होंने जो किसानों के बीच जाकर के अपनी बात कही, वह उनकी न्याय यात्रा का एक समर्थन है। मेरा अपना मानना यह है कि चाहे INDIA दल समूह हो चाहे एनडीए हो, जो लोगों के रोजी रोजगार की बात करेगा, जो इस देश की बेहतर अर्थव्यवस्था की बात करेगा, जो महिलाओं की सुरक्षा की बात करेगा और करता हुआ दिखाई पड़ेगा, लोग उसी के साथ जाएँगे, बाजी उसी के साथ जाएगी।
जी।
आज अब यह स्थिति नहीं रह गई है कि आप नए नए नारे गढ़ करके आप लोगों को अपनी तरफ आकर्षित कर लेंगे, संभव नहीं है ये। पिछले 10 सालों में आपने क्या किया है यह आपको बताना पड़ेगा। आप विपक्ष की आलोचना केवल करके भारतीय जनता पार्टी अपने अपने जन समर्थन को बढ़ा नहीं सकती है, यह संभव ही नहीं है। है, यह उस, उसका उसका जो समर्थक वर्ग है उसके साथ लगा रहेगा, यह तो संभव है, लेकिन नए लोग उसके साथ जुड़ते चले जाएँगे, यह संभव नहीं है। इस यात्रा के बाद जो पटना की यात्रा की रैली हुई उत्तर प्रदेश की यात्रा के बाद, उस रैली में जो जिस तरीके से लोग उमड़े और उस यात्रा से लौट के आने के बाद जो आक्रामकता अख्तियार किया समाजवादी पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, वह एक, एक, एक उस राजनीतिक वातावरण को और गंभीर बनाता हुआ दिखाई पड़ा जो rahul gandhi के न्याय यात्रा के दौरान बनता हुआ दिखा था।
एक बड़ा सवाल लोगों के मन में यह है कि क्या rahul gandhi amethi से चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे। एक बड़ा सवाल लोगों के मन में यह भी है कि क्या रायबरेली की सीट राहुल कांग्रेस छोड़ देगी या उन, उस परिवार उस परिवार के लोग उसमें चुनाव लड़ेंगे। लोग आमतौर पर लोग ऐसे बात करने पर यह लोगों का यह मानना है कि rahul gandhi और प्रियंका गांधी दोनों को amethi और रायबरेली से चुनाव लड़ना चाहिए और दोनों की अगर उम्मीदवारी उत्तर प्रदेश से होती है तो एक लोगों की समझ है कि इसका असर लगभग पूरे उत्तर प्रदेश से पड़ेगा और INDIA दल समूह को राजनीतिक ताकत मिलेगी। rahul gandhi ने हर सवाल पर, चाहे किसानों का सवाल हो, चाहे वो युवाओं का सवाल हो, चाहे देश की अर्थव्यवस्था का सवाल हो, चाहे किसानों को राहत देने का मुद्दा हो, इन तमाम मुद्दों पर एक साफ गोई के साथ अपनी बातें रखी है। उन्होंने कहीं भी चीजों को संकेतों में कोई बात उन्होंने नहीं कही है पूरे अपनी उत्तर प्रदेश की यात्रा के दौरान। और आज भी जिसकी बात हम लोग कर रहे हैं, आज भी जो उन्होंने जो सभा की मध्य प्रदेश में, अगर आप उस सभा को सुनिए तो उन्होंने किसानों के मुद्दे पर भी साफ साफ बात की, एमएसपी साफ पे साफ साफ बात कही, रोजगार के मुद्दे पर साफ बात कहा उन्होंने। यह जरूर है कि INDIA दल समूह ने जो अपने विषय में चिन्हित किए हैं, जिनकी चर्चा उन्होंने पटना के अपने सभा में की, उन्हीं विषयों को लेकर के यह यात्रा आगे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। और जो इस घटक के अन्य सदस्य हैं उनके बीच में यही बात चर्चा का विषय है। समाजवादी पार्टी की राजनीतिक सक्रियता उत्तर उत्तर प्रदेश से बढ़ी है, बहुत तेजी के साथ बढ़ी है और लगभग प्रतिदिन वो कहीं ना कहीं इनके अपने राजनीतिक कार्यक्रम चल रहे हैं। यह बताता है कि INDIA दल समूह कहीं से भी बैकफुट पे नहीं है। INDIA दल समूह भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जो एक माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है कि एक तरफा लड़ाई चल रही है, उसको उस पर विराम लगाने का भरसक प्रयास किया है और काफी हद तक वो सफल है। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण मैं ये मानता हूं कि उन्होंने लोगों से जुड़े हुए जो सवाल हैं उन्हीं सवालों को अपने लिए विमर्श का केंद्र बिंदु बनाया है। जी।
जी बिल्कुल, बिल्कुल, एक बहुत।